नमस्कार साथियों, मैं हूं अपना दोस्त अंशु पांडे और आप सभी का स्वागत है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। आज हमारी चर्चा का विषय क्या होने वाला है, इससे पहले हम थोड़ी बात कर लेते हैं कि हम लोगों ने इससे पहले क्या पढ़ा हुआ है। सबसे पहले देखिए कि कक्षा बारहवीं की bhautiki के लिए यहाँ पर cgboard exam series चल रहा है और न सिर्फ bhautiki बल्कि rasaayan, jeev vigyan, गणित सारे विषयों पर दसवीं और बारहवीं दोनों बोर्ड के लिए Abhipsa की टीम की तरफ से आपके लिए क्लासेस अवेलेबल कराई जा रही हैं। तो यदि आप exam ki taiyari के लिए सिंसियर हैं तो जल्दी से ये एप्लीकेशन मतलब हमारा ये चैनल जो है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे एप्लीकेशन में भी ये सारी फैसिलिटीज़, एडिशनल फीचर्स जैसे कि माइंड मैप और शॉर्ट नोट्स और वन टू वन मेंटरशिप के साथ में आपको अवेलेबल है। तो आप हमारा एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर सकते हैं जहां से आपको एडिशनल फीचर्स मिलेंगे। अब चलिए आगे की बात करते हैं। भूचुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थ, इसके बारे में हमारा डिस्कशन चल रहा था। हम लोगों ने अर्थ मैग्नेटिज्म के बारे में बहुत सारी बातें की थी, उसी सिलसिले में आज हम थोड़ी और बात कर लेते हैं। चलिए देखते हैं कि हम लोगों ने क्या देखा था। हम लोगों ने देखा था कि जो अर्थ का इंटीरियर है, पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है, यहाँ पर जो है ऊपरी सतह जहाँ पर हम रहते हैं वहां से लेके हम लोगों ने क्रोड तक की बातें की थी, जहां पर हमको पता था कि निकिल, <coughs> कोबाल्ट इस तरीके के जो है पिघली हुई धातुएं यहाँ पर तेजी से गोल गोल घूम रही हैं और इस गति के कारण जो है यहाँ पर क्या इफेक्ट उत्पन्न होता है, चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होता है। <coughs> चुंबकीय प्रभाव के उत्पन्न होने के कारण पृथ्वी खुद भी एक चुंबक की भांति व्यवहार करती है और यहाँ स्थिति ऐसी है कि पृथ्वी के जो उत्तरी ध्रुव है, ये भौगोलिक उत्तरी ध्रुव है, इसके पास में जो है यहाँ पृथ्वी का जो चुंबक है उसका दक्षिणी ध्रुव और पृथ्वी के भौगोलिक दक्षिणी ध्रुव के पास में चुंबक का उत्तरी ध्रुव जो है उपलब्ध है और इस तरीके से ये चुंबक की ओर चुंबक की भांति व्यवहार करती है। इसके बाद में हम लोगों ने भूचुंबकत्व के जितने भी अवयव थे जैसे कि भौगोलिक अक्ष, भौगोलिक याम्योत्तर, भौगोलिक निरक्ष, इन सारी चीज़ों के बारे में ये ये इन सारे तथ्यों के बारे में बातें कर ली थी। और इन बातों को करने के बाद में आज जो है हम आ, अगली बात क्या करने वाले हैं वो ये है। देखिए, भूचुंबकीय तत्व के बारे में जो है अब हमको जानना पड़ेगा कि भूचुंबकीय तत्व क्या होता है। आप समझिए कि आप पृथ्वी पर अलग अलग जगह पर खड़े हुए हैं और अगर जो है आप कंपास को अच्छी तरीके से उपयोग करना नहीं जानते हैं तो आप किसी भी जगह पर खड़े होकर कंपास का सिर्फ एक ही उपयोग कर पाएंगे, उत्तर दिशा की खोज। लेकिन अब आप थोड़ा कल्पना कीजिए कि आपने पूरी पृथ्वी का एक चित्र बनाने की कोशिश की, उसको ग्लोब बनाने की कोशिश की और उसके लिए आपको अक्षांश और देशांतर रेखाएं जाननी होंगी। अब किसी व्यक्ति जिस समय जो है हमारे नक्शों का या फिर हमारे ग्लोब का, इन सारी चीज़ों का विकास हुआ, उस समय तक कोई भी अंतरिक्ष में नहीं गया था, फिर भी हमारे पास में पृथ्वी की एक गोल तस्वीर है। तो ये कैसे बनाई गई इसके बारे में ही कल्पना करना है और उसके लिए हमारे पास में भूचुंबकत्व के तीन अवयव हैं। पहले को कहते हैं दिक्पात का कोण और दूसरे को कहते हैं नमन कोण या नति कोण, और इन दोनों को छोड़ इन दोनों को उपयोग करके हम पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं। इस तीव्रता के बारे में यदि आपको एक बार पता चल जाता है तो आप पूरी पृथ्वी में कहाँ खड़े हुए हैं इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं। तो चलिए आइए एक एक करके देखते हैं कि आगे हमारे पास में क्या क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले देखो दिक्पात का कोण क्या होता है। अब दिक्पात का कोण जानने के लिए जो है हमको जो है ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि पृथ्वी पृथ्वी जिस भी स्थिति में हमारे सामने दिखाई दे रही है, इसमें इसका उत्तरी ध्रुव जो है वो, और मतलब इसका भौगोलिक उत्तरी ध्रुव या भौगोलिक अक्ष जो है वो चुंबकीय अक्ष से बिल्कुल मिलता जुलता नहीं है, बल्कि यहाँ पर जो है एक छोटा सा कोण बनता है थीटा। इस थीटा कोण के कारण भौगोलिक उत्तर और चुंबकीय उत्तर <clears throat> दोनों अलग अलग हो जाते हैं। अब आप क्या कर रहे हैं, चुंबकीय याम्योत्तर। तो चुंबकीय याम्योत्तर क्या हम लोगों ने बात की थी कि भाई भौगोलिक अक्ष से आप एक प्लेन यानी कि आप एक समतल की कल्पना करते हैं और उसे आप भौगोलिक याम्योत्तर कहते हैं, और उसी तरीके से चुंबकीय अक्ष से जो है आप एक समतल की कल्पना करते हैं और उस समतल को आप चुंबकीय याम्योत्तर कहते हैं। तो जो भौगोलिक याम्योत्तर और चुंबकीय याम्योत्तर है, इनके बीच में जो कोण बन रहा है उस कोण को हम जो है थीटा से प्रदर्शित करेंगे और यही है हमारा दिक्पात का कोण। अब आगे बढ़िए और आप नमन कोण की बात कीजिए। जब आप उत्तरी ध्रुव के पास जाकर खड़े होंगे तब आपका जो चुंबकीय कंपास है वो इस तरीके से खड़े होने के मतलब इस तरीके से उत्तर की ओर दिखाने के बजाय, क्योंकि उत्तरी ध्रुव आपके पैरों के नीचे है इसलिए वो पूरी तरीके से झुक जाएगा। जबकि जब आप जो है भूमध्य रेखा पर खड़े होंगे तो भूमध्य रेखा पर वह बिल्कुल समांतर दिखाई देगा, किससे, आपके ग्राउंड से, यानी कि आपके जमीन के स्तर से। लेकिन जैसे जैसे आप उत्तर की ओर बढ़ते जाएंगे तो आप देखेंगे कि उत्तरी ध्रुव जो है वो जमीन की ओर ऐसा झुकता जा रहा है और उत्तरी ध्रुव में पहुंचने पर आपकी चुंबकीय सुई पूरी तरीके से ऊर्ध्वाधर खड़ी हुई मिलेगी। इसी तरीके से जब आप दक्षिणी ध्रुव की ओर बढ़ेंगे तब आप देखेंगे कि आपका जो है जो चुंबकीय कंपास है उसका दक्षिणी ध्रुव धीरे धीरे जमीन की ओर झुकता जा रहा है और जब आप बिल्कुल दक्षिणी ध्रुव के पास में पहुंच जाएंगे तो वहां पर आपको अपनी चुंबकीय सुई बिल्कुल जमीन के ऊर्ध्वाधर यानी कि नब्बे अंश का कोण बनाती हुई दिखाई देगी। तो हम इस प्रकार से जो है एक चुंबकीय कंपास का उपयोग करते हैं, जो कि समतल फ्लैट होने की बजाय ऐसी खड़ी हुई रखी होती है और यहाँ पर उस झुकाव का की गणना कर सकते हैं। तो अब हम क्या देखेंगे कि किसी भी स्थान विशेष पर मैदान यानी कि ग्राउंड की तुलना में जब चुंबक जो है कोई कोण बनाता है तो उसको हम नति कोण यानी कि नमन कोण कहते हैं। नमन कोण या नति कोण का मतलब आपको समझ में आ गया। अब यहां से जो है हमको वहां इसको किससे प्रदर्शित करते हैं, इसको डो से प्रदर्शित करते हैं भैया। तो पिछले बार जो है हम लोगों ने क्या देखा था, भौगोलिक याम्योत्तर और चुंबकीय याम्योत्तर के बीच का जो कोण था वो थीटा था, और यहाँ हम देख रहे हैं कि नति कोण जो है वो डो है। इन दोनों कोणों की सहायता से आप पृथ्वी में अपनी स्थिति का अंदाजा लगा सकते हैं। कैसे लगाएंगे? पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, <coughs> इसके दो घटक होंगे भाई। पहली बात यह है कि मैं जिस स्थान पर खड़ा हूं वहां पर मैदान के समतल जो है, जो चुंबक चुंबक का जो कोण बन रहा होगा उसको मैं ऊर्ध्वाधर घटक कहूंगा, मैं उसको मैं समतल घटक या क्षैतिज घटक कहूंगा। और इसके साथ साथ वह मैदान से ऊपर या नीचे की दिशा में जो कोण बना रहा है उसे हम ऊर्ध्वाधर घटक कहेंगे। यहाँ पर क्षैतिज घटक के लिए जो है हमारे पास क्या है, थीटा है, और ऊर्ध्वाधर घटक के लिए हमारे पास क्या है, डो है। इन दोनों का उपयोग करते हुए जो है हम किसी भी स्थान विशेष पर चुंबकीय क्षेत्र की सहायता से उस स्थान के आ, उस उस स्थान का अंदाजा लगा सकते हैं। वो कैसे लगाते हैं, देखिए आप जो है जब पृथ्वी के अलग अलग हिस्सों में खड़े हुए होंगे, आप देखिए कि ये हमारा उत्तरीय ध्रुव है, ये हमारा उत्तरी ध्रुव है, ये हमारा दक्षिणी ध्रुव है, और ये रेखा जो आपको दिखाई दे रही है ये है विषुवत रेखा या फिर भूमध्य रेखा है। तो अब आपको क्या नजर आ रहा है कि जैसे जैसे जो है आप उत्तरी ध्रुव की ओर बढ़ते हैं आपके चुंबकीय कंपास की सुई का जो है कोण इस तरीके से बदलते जाता है। जब आप भूमध्य रेखा के पास पहुंच गए हैं तो यहाँ देखिए भूमध्य रेखा के पास जो है वो जमीन से समांतर है, जबकि जब आप दक्षिणी ध्रुव की ओर बढ़ते जा रहे हैं तो फिर से जो है कोण में बदलाव आ रहा है। ये स्थिति जब आपको समझ में आ जाती है तो इसकी सहायता से आप क्या करते हैं, क्षैतिज घटक और ऊर्ध्वाधर घटक का दोनों का अंदाजा लगाते हैं। क्षैतिज घटक क्या होता है, पृथ्वी की चुंबकीय क्षेत्र की क्षैतिज तीव्रता को जो है हम इससे नापते हैं, ठीक है। और पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की क्षैतिज घटक को पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की क्षैतिज घटक क्षैतिज क्षैतिज तीव्रता कहते हैं। और इसे किससे प्रदर्शित करते हैं, इससे हम एच से प्रदर्शित करते हैं। एच मतलब होता है हॉरिजॉन्टल, और हॉरिजॉन्टल को हिंदी में ही क्षैतिज कहते हैं। तो क्षैतिज घटक समझ में आ गया। इसके बाद में ऊर्ध्वाधर घटक को हम लोगों ने जो नति कोण नमन कोण नापा था तो जो है डो से इसको नापते हैं, और इसको जो है हम वर्टिकल कंपोनेंट यानी कि वी से प्रदर्शित कर रहे हैं। तो अब आपने क्या किया कि आप किसी भी स्थान विशेष पर गए तो आपके हाथ में दो प्रकार के चुंबकीय कंपास हैं। एक को आप लोगों ने मतलब मैदान के समतल रखा हुआ है और उससे जो है आपको उत्तर दिशा का ऐसे अंदाजा होगा, और दूसरा जो है कंपास आपने खड़ा रखा हुआ है और उससे आपको नमन कोण का पता चल रहा है। इन दोनों की सहायता से अब आप क्या करते हैं कि संसार के अलग अलग हिस्सों में जो है आप जैसे जैसे इन दोनों कंपास को लेके जाते हैं वैसे वैसे जो है आपको अलग अलग कोण और उससे उस स्थान विशेष का जो है अक्षांश और देशांतर आपको पता लगने लगता है। अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर गणना कर रहे हैं। जब यहाँ अब यहाँ पर क्या देखेंगे कि भाई भौगोलिक उत्तर की दिशा जो है आपको इस तरीके से नजर आ रही है, और उसी तरीके से आपको जो है भाई यहाँ पर जो है वर्टिकल यानी कि आप ग्राउंड से नब्बे अंश का कोण बना रहे हैं। अब यहाँ पर हम क्या देखेंगे कि यहाँ पर जो है एक दिक्पात का कोण मिलेगा जो आपको भौगोलिक उत्तर से चुंबकीय उत्तर के बीच का जो है कोण दिखाई देगा, जिसे हम थीटा से प्रदर्शित करते हैं। तो मान लीजिए कि मैं इस स्थिति में खड़ा हूं और भौगोलिक उत्तर दिशा मुझे दिखाई दे रही है कि ये मेरा भौगोलिक उत्तर है, लेकिन चुंबकीय सुई मुझे इस दिशा में उत्तर दिखा रही है। तो इनके बीच का जो कोण होगा उसे मैं क्या बोलूंगा, उसे मैं थीटा से प्रदर्शित करूंगा, दिक्पात कोण कहूंगा। और इसके बाद में जो है दिक्पात कोण का पता चलने के बाद में एक नमन कोण भी मुझे पता चलेगा जो कि उस स्थान विशेष पर उत्तर में देखने के बाद अब मैं क्या करूंगा, मैं चुंबकीय उत्तर की ओर अपने आप को मोड़ लूंगा और वहां पर जो है जब मैं खड़ी हुई यानी कि क्षैतिज अवस्था में रखी हुई चुंबक से कोण निकालना चाहूंगा तो नमन कोण मुझे ऐसा मिलेगा और ये नमन कोण मुझे जो है यहाँ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर जो है आप थोड़ी सी गणना पर ध्यान दें कि यहाँ जो है हमारे पास में जो है एक समांतर चतुर्भुज बना हुआ है। ये देखिए, ये समांतर चतुर्भुज है और इस समांतर चतुर्भुज में जो है हमको ये पॉइंट ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी और ये हो गया डी। तो यहाँ पर इस समांतर चतुर्भुज में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो अब आपको क्या नजर आ रहा है कि <coughs> यहाँ पर जो है अगर मैं वर्टिकल कंपोनेंट और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, यहाँ देखिए ये बी वी आपको नजर आ रहा है और ये बी एच नजर आ रहा है। तो ये बी एच और बी वी के बीच में जो है जब हमको संबंध निकालना है तो हमको पता चलता है वी बटा एच बराबर आई साइन थीटा और आई कॉस थीटा। और ये आई कहाँ दिखाई दे रहा है आपको, आई जो है वो उन दोनों के जो है कंपोनेंट्स का जो है रिजल्ट है। तो इस तरीके से अब आप क्या देखते हैं कि किसी भी स्थान पर जो है आप उसके वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का जब भी जो है निकालना चाहेंगे अनुपात तो आपको tan theta मिल जाएगा और थीटा आप लोगों को पता है। तो इस प्रकार से अब आप जो है tan theta की सहायता से किसी भी स्थान विशेष पर वहां की चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता से उस स्थान विशेष का जो है अक्षांश देशांतर निकाल सकते हैं। तो ये बात हम लोगों ने जो है आ, समझ ली है। अब आगे की बात क्या है, अलग अलग पदार्थ हैं जिनके जो है चुंबकीय क्षेत्र पर रखने पर उनका आ, किस प्रकार से उनकी प्रतिक्रिया होती है, इस विषय पर हमें चर्चा करनी है। ये विषय जो है हमें अलग अलग प्रकार के चुंबकीय पदार्थों के क्लासिफिकेशन यानी कि चुंबकीय पदार्थों के कैटेगरीज बनाने में हेल्प करेगा। तो हम ये बात डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। जुड़े रहिए हमारे साथ में, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलेंगे हम अगले वीडियो में। धन्यवाद।